Hey what's up guys, welcome to another video. In this video I gonna show you how to you can see your Gmail ID password in your phone. तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में अपनी Gmail ID का पासवर्ड कैसे देख सकते हैं वही आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसा कि यहाँ पे Gmail application है, तो यहाँ पे आप इस एप्लीकेशन पे क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास आपकी सारी मेल्स यहाँ पे शो हो जाएंगी। यहाँ पे ऊपर की जानिब यहाँ पे आपको आपका आइकॉन शो हो रहा है, तो इस पर आपने क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है मैनेज your Google account, तो आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, तो आपने यहाँ पे स्विप करना है और जो सिक्योरिटी का बटन है इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने आ जाना है सबसे नीचे यहाँ पे, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है पासवर्ड मैनेजर का, तो आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा एक पेज हो जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे अपना पासवर्ड कैसे देख सकते हैं, अभी आपने यहाँ पे होम प्रेस कर देना है। होम की प्रेस करेंगे तो आप आ जाएंगे अपने फ़ोन के यहाँ पे मेन पेज पे। यहाँ पे आपने क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे आपने जो थ्री डॉट ऊपर की जानिब आपको शो हो रहे हैं इन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने आना है सेटिंग्स में। यहाँ पे आपको एक बटन शो हो रहा है कंटिन्यू एज हमारा, तो यहाँ पे मेरा नेम लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप अपना आ, देख सकते हैं नेम लिखा होगा, तो आपने इस पर टाइप करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे की जानिब जो येस I am इन का बटन है इस पर आपने क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने से कुछ इस टाइप का आपके पास पेज शो हो जाएगा। तो अभी आपने यहाँ पे उसी जगह पे आना है Gmail id में, और यहाँ पे आपने इसे एक बार रिफ़्रेश करना है। इसको जो ही रिफ़्रेश करेंगे तो आपके पास ऐसा एक पेज हो जाएगा। तो अभी आपने अपना पासवर्ड कैसे देखना है, तो यहाँ पे जो सेटिंग्स का बटन आपको शो हो रहा है आपने इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा है एक्सपोर्ट पासवर्ड्स, तो आपने इसके सामने जो आइकॉन शो हो रहा है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद एक्सपोर्ट वाले बटन पे आपने क्लिक करना है और जहाँ पे आपने अपना फिंगरप्रिंट या जो भी आपने अपनी डिवाइस में पासवर्ड ऐड कर रखा है वो आपको यहाँ पे पुट करना होगा। तो यहाँ पे मैं अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पे लगाता हूँ। तो यहाँ पे जो ही आप अपना पासवर्ड पुट करते हैं तो आपके फ़ोन का फाइल मैनेजर यहाँ पे आपके पास शो हो जाता है। तो यहाँ पे अभी आप सिलेक्ट कर सकते हैं आ, अपना कोई सा भी फोल्डर जिसमें आप अपना पासवर्ड रखना चाह रहे हैं। तो अभी जैसा कि यहाँ पे एंड्रॉयड का फोल्डर है तो मैं इसी में रखना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे आपने सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। सेव के बटन पे क्लिक करने के बाद आपने फाइल मैनेजर को ओपन करना है।
यहाँ पे एंड्रॉयड में हमने रखा था, तो यहाँ पे आपको सी एस वी के नेम से यहाँ पे आपको एक फ़ाइल मिल जाएगी। तो आपने इस पर क्लिक करना है और जहाँ पे ये मेरे पास ई एस फाइल मैनेजर है तो इसी से यहाँ पे इसे ऑन करते हैं। तो यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पासवर्ड इस जगह पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। तो इसे आप यहाँ से कॉपी करके यहाँ से इस तरह करके आप यहाँ पे कॉपी करके आ, कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं या इसे आप याद रख सकते हैं। तो इसी तरह करके आप अपनी जीमेल का या प्ले स्टोर का पासवर्ड देख सकते हैं। I hope आपको ये बड़े पसंद आई होगी। Take care, bye bye.